वेलकम टू दी सीरीज ओफ फाइनल टर्म प्रिपेशन यह फाइनल टर्म की प्रिपेशन सीरीज की वीडियो है कम्प्लीट सीरीज इस चैनल के उपर अपलोट की जा रही है और आज की वीडियो के अंदर आपको M.G.T.E. 301 की थीम नंबर 7 से लेका 13 तक करवाई जा रही है फाइनल टर्म के लिए मेन पॉइंट्स करवाई जा रहे हैं फाइनल टर्म एक्जैम्स के मताबिक तो शुरू करते हैं आज की इस टुटियल को इसमें सबसे पहले है सेग्मेंटेशन सेग्मेंटेशन का मतलब क् मार्केटव कर दिया जाता है दो आहीं किया जा causes सकता मार्केट बहुत बड़ी होती जाते हैं दीवाइट के जाता है मार्केट को की बनियादों याता है ऑ और डेमैटों जोग्राफिक सेवेड़ेसन औहने हैं Das, looking for district, क SIMP, जहाँ जोऊड़रे कि एइज जेंडर वगेरा की बेस cruise के और सॉश्चल क्लास की बेस के लग्वार करते जाता है एक अब अगर भात करता है टाइप आप के बाइप मार्ट a टार्गेट मार्केटिंग होती है टार्गेट किया जाता है और इस तरह की मार्केटिंग की जाएगी और डिफ्रेंशेटेटी कि अंदर क्या होता है कि कहीं सारे मार्केटिंग की जाती है और हर गोल क्या होता है चीफ करना हायर सेलस और स्ट्रॉंगर पॉजीशन का इक फोक्स होता है स्पेशलाइस पार्ट के वब सेग्मेंट के जैसे के कंपनी जो हो टागेट करती है सिर्फ BMW कस्टमर्स को माइक्रों मार्किटिंग की जाए तो टेलर किया जाता है प्रोड़क्त को और मार्केटिंग प्रोग्राम्स ताके सूट करें जाए नीट और जो वांड है स्पेसिफिक इंडिविजुल की नीड और वांड के मुताबिक जो वो बनाया जाता है और जो लोकल कस्टमर्स होते हैं लोकल मार्केटिंग की बार कि जाए तो डिफाइन डिफरेंट ओफरिंग जो डिफरेंट लोकालिटी के लिए जैसे कि ब्रैंड है उसकी डिफरेंट ओ हो ढशाब हो ढ 좋은 डुसरे के मकाबले में कि मेधर के में अंके में बठरम प्रॉडक्ट और पोजिशन होती है और जिस प्रॉसेस के जरीव हो प्रॉजिचेन के लाए जाता है हुद कर मा जिये मेरे के बाइच के ऊपर और यह जोपिस आखिस कर जाए जाए या फिर जादा benefits दिए जाएंगे ताकि price को justify किया जा सके value proposition होती है जो के full mix होती है benefits का जिसके उपर एक brand को position किया जाता है और यह इस बात का answer है कि why should I buy your product यह क्यों कोई buy करेगा product और तीन लेविल होते है product के तो core customer value जो basic functions है जिसे के गाड़ी का basic function होता है चलना तो वह कोर customer value होती है इसी तरह actual product होती है इसके अंदर design आ जाता है और जो packaging वगरा होती वह आ जाती है हम अपने personal इस्तमाल के लिए जो buy करते हैं और सेकंड होती है इंडिस्ट्रिल प्रोड़क्स जो के फैक्ट्री वगरा में यूज की जाती है consumer products भी different तरह की होती है convenience होती है जिनको आसानी से बाय कर लेते shopping products होती है specialty products होती है और unsort products भी होती है इंडिस्ट्रिल प्रोड़क्स भी जारी बाते कहीं सारी products के अंदर डिवाइड होती है classify क्या जाता है capital items होते है materials parts है supplies and services वगरा भी आ जाते है capital items जो होते हैं इंडिस्ट्रिल प्रोड़क्स के यह मदद करते हैं production के अंदर या फिर operation के अंदर जो है style और design और brand की बात करें हम branded products लोग खरीते हैं तो brand असल में है क्या brand जो नाम होता है brands के लिए नाम भी यूज़ किया जाता है कोई term भी हो सकती design भी यह इन तमाम चीज़ों का combination भी हो सकता है जो के identify कता है maker या seller जो एक product या service का ब्रैंड का मतलब यह होता है कि एक product जो है वो अलग है दुसरे seller या company की प्रोड़क्स ऐसी वैसे लोग buy कते हैं लगता है कि यह जो हम brand भाई कर रहे हैं branded product जो हम बाई कर रहे हैं यह अलग होगी बाकी company से अब वह हो या ना हो वह एक अलग matter है लेकिन यही मकसद होता है brand बनाने का और packaging के बात करते हैं तो उसके अंदर designing और produce करना और प्रोड़क्स आप जो वह पैकेट्स के अंदर बाए कते हैं product तो वह किसी container या रेपर के अंदर होती है और label होता है जारी बते उसके उपर पैकट के उपर तो वह जो इसका डिसक्राइब कता है इसके अट्रिब्यूट्स को डिसक्राइब कता है और प्रोमोशन भी कर रहा होता एक तरह से उसके उपर लिखा वा होता है बहुत कुछ product के बारे में एवन के same type of outlet के जरी और फॉल कती है given price range में वह product line के तौर पर जानी जाती है और product mix के अगर हम बात करते हैं तो इसके अंदर तमाम product और आइटम्स होते हैं जो कि पार्टिकल सेलर एक सेलर के पास जो होती है तमाम product और आइटम सेल के लिए वह हम product mix के अंदर आ जाती है और width से मुर बात करते हैं तो यह वर्जन्स जो को अफर किया जाते है हर product के लिए line के अंदर और consistency जो क्लोजरी डिलेट करती है जो various product lines होती है उससे brand positioning की बात कियता है से मुराद वह जगह होती है जो के brand occupy करती है consumer के mind में और किस तरह किसे से अब distinguish किया जाता है products of the competitors से marketers जो पॉजिशन कर सकते हैं brand जो है किसी भी एक के उपर तीनों लेविल में से जो के attributes है benefits से इसके लाव ब्लीजन वैल्यूस होते हैं brand sponsorship की बात की जाए तो अगर आप expand करना चाहते हैं अपने business या पर चाहते हैं आपको support मिले दूसरी brand से marketing strategy जिसमें एक brand जो support करी एक event को activity को person या organization को और इसमें चार concept जो वह important होते हैं co branding की बात करें तो दूए दूसरे जादा multiple brand जो होती हैं एक दूसरे के साथ वह collaborate करती है ताकि मार्केट कर एक product या फुल्फिल करें एक specific purpose जैसे के airline co branding करती है बैंक के साथ ताकि वह ticket को sale कर सके discount के उपर लाइन extension की बात कीज़ा है तो इसमराद extend करना है कि existing brand name को और existing product category को लेकिन साथ में add किया जाता है निव फॉर्म, size, colors, ingredients या फिर जो flavor होते हैं जैसे के आप देखते हैं के flavor आते ही product के तो वह असल में line extension की जा रही होती है और brand extension होती है जिसमें क्या होता है कि existing brand name तो use के जाता है लेकिन जारी बाते new product category होती है और multi brands होती है यानिके बहुत सी new बहुत सी different brand होती है given category के अंदर, so new product development process के अंदर क्या होता है कि कुछ steps होते है process start होता то idea generation के पन जाथ एक idea आता है कि इस तरह की product बनाएंगे फिर उस idea की screening की जाती है फिर concept development होती है पर टेस्टिंग होती है marketing strategy होती है marketing strategy development होती है business analysis होता है product को बनाया जाता है उसकी test marketing की जाती है पिर आखर में commercialization कर दी जाती है price की बात करें price क्या होता है वो amount of money होता है जो के charge किया जाता है product or service के लिए जारी बदे जिता भी price हम पे करते हैं वो चार्ज किया जा रहा होता है हमसे product or service के लिए और यह सम होता है उस value का जो के consumers को जारी बाते गिवप करना पड़ता है देना पड़ता है ताकि उसको हासल को किया जा सके benefits प्रोडक के होने का या उसको यूज करने का या फिर सविस के होने का प्राइजिंग की बात करें तो इसके बात करें तो यह एक अपर लिमिट होती है जिसके उपर अगर इससे बाहर चला जाए प्राइज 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 अपर चला जाता है तो फिर जो कुले मिनिम्म प्राइज होता है तो इसको चार्ज करते हुए जारी बाते प्रॉफिटबल रहे सकता है कोई भी सेलर उसको प्राइज फोर केते हैं और अवराल marketing strategy आ जाती है कि market segment और positioning क्या है इससे फर्क पड़ता है price के उपर type of demand क्या है यानि कि elasticity of demand क्या elastic है या inelastic है और type of market क्या है monopoly है AC market जहाब एक ही seller है डोपली है दो seller है औलिगोपली है बहुत कम seller है monopolistic competition है बहुत सारे seller है और perfect competition है बहुत ज्यादा seller मुझूद है और economic condition से भी फर्क पड़ता है जाहरी बाते GDP यानके gross domestic product की जो growth है उससे फर्क पड़ता है per capita income average income जो एक country के अंदर है उसको हम कहते है per capita income अब यहाँ पर thousand dollar earn करना जाहरी बहुत मुश्किल है एक manager के लिए भी बहुत मुश्किल होता है कि वह thousand dollar earn कर सके लेकिन यूएस के अंदर जाहरी बाते thousand dollar earn करना बहुत असान है तो पर capita income से भी बहुत फर्क पड़ता है इसके लावा inflation rate जाहरी बाते महंगाई किस है इससे भी फर्क पड़ता और किस तरह का inflation है टाइप of inflation क्या है balance of trade और exchange rate जाहरी बाते रूपी डॉलर के जो rate है वो और गॉर्मेंट से भी फर्क पड़ता पॉलिटिकल सिस्टम कौन सा फॉलो किया रहा है कंट्री के अंदर और सेंट्रल प्लाइन एकॉनमी यानि के अंडर में है इदारे या फिरी मार्केट एकॉनमी होती तो प्राइविट इदारों को खुली जो एक तना से छूट होती है न गॉर्मेंट का कंट्रोल तब भी जारी बाते नहीं होता प्राइस के अपर और पर सोशल कंसर्ण भी है वगर को भी फिर देखा जाता है सो प्राइजिंग मेथे के अगर हम बात करते हैं तो प्राइस मुफ्तरिकों से चार्ज किया जाता है वैल्यू बेस्ट के हिसाब से जब बेसरी को हूए है उसके मताबिक होसर्प भेसस था यहाई बनने में प्राइस को सामने रखते हुए उसको सामने में प्राइस प्राइसेट किया जाता है का करेlem कि यहिसके जिसके अंदर जो करते है फिर कि की जाती प्राइप कदि यह प्राइज हर campaign कि प्राइजिंग होती है उसक्त की से दोगलेटिंटर अलवाइजिंग, और प्राइजिंग को प्राइजिंग होती है यहां पेडरेक जाते मार्केट के मुकाबले में ऐसे दैसします strategies होती है product line pricing होती है जहां पर लिया जाता है जो cost difference होता है products के दर्मियान line के अंदर इसके लावा जो customer evaluation है उनकी features का और जो competitors के जो भी price है optional product pricing के अंदर जो लिया जाता है optional या फर accessory जो product होती है main products के साथ और captive product pricing pricing में set की जाती है prices product के लिए जो के लाजमी यूज होती main product के साथ buy product pricing होती है जिसके बहुत कम या बिल्कुल भी value नहीं होती है ऐसी product के लिए और product bundle pricing होती है जहां पर combine किया जाता है कहीं सारी product को at a reduce rate के उपर price change आता है price change इस तरह किसे आता है तो price cut हो जाएंगे कम हो जाएंगे या फिर price बढ़ जाएंगे cut इस वैसे होते एक्सेस capacity का होना या फिर market share को बढ़ाना बढ़ेंगे prices इस वैसे होते हैं क्योंकि या तो महंगाई बढ़ड़ी इस वज़े से demand में जाफ हो रहा इस वैसे या पर supply lack of supply supply की कमी या तुस्प्लायर ने supply जाए रोक दिये या फिर जाएरी बात है वो प्रोड्यूस नहीं कर पा रहा है मार्केटिंग कम्मिनिकेशन की बात करें प्रोमोशन आ जाता है तो प्रोमोशन ऐसी एक्टिविटी होती जिसके जरी एंकरीच कहा जाता है कंजूमर्स को रेकनाइज करें आपकी प्रोड़क्ट या सर्विस और वो बाय भी करें और यह फॉर पीस में से एक है प्रोड़क्ट प्राइस प्लेस प्रोमोशन जो है वो फॉर पीस के अंतर आ जाते हैं और एडवर्टाइजिंग जो पर्जूजिव कम्मिनिकेशन की करें जो के प्रोमोट करती है सील्स को साइमल्टेनियसली एडवर्टाइज करते हुए जो प्रेजंस से अपकी गोर्ज सेविस की लाज नंबर आफ कंजूमर्स को और पुष्ट्रेजिय और पुल स्ट्रेजी में जुए वह इंड्यूस करता है मैनुष्छरर मेंदल मैं को के वो पुष्ट करें product को, यानि को उसको वो कुछ incentive वगईरा देता है, या तो वो profit देगा उसको ज्यादा, या पिर उसको कुछ commission वगईरा देगा, जिसके जरीए फिर वो फुष्ट करेगा, customers को recommend करेगा, ऐसा तब होता है, जब brand loyalty कम होती है और choice जो है product की तब होती है जब उनको खरीदा जा रहा होता है ऐससे situation में और pull strategy के अंदर encourage directly consumers को किया जा रहा होता है यहाँ पर advertising और customer promotion का इस्तमाल किया जाता है theoretical definition public relation की यह के form किया जाए friendly relationship जो है वो interactive communication के जरी और और public के दर्मियान इसको कहा जा सकता है कि बहुत सी marketing activities जो कर परफॉर्म करती company या फिर brand उनको integrate किया जाता है एक ही जगा और जो एक non most known और यूज होने वाली marketing के अंदर जो एक model है वो है आइडा model जो कि है attention interest desire and action है और इसको प्रोपोस किया और इसके अंदर चार स्टैप्स हैं जैसे कि आपको बताया गया और जो different तरीके हैं budget allocate करने के advertisement के लिए वह पहला है competitive parity method जिसके अंदर competitors को देखते हुए किया जाता है budget और affordable method जिसमें अपनी affordability को देखा जाता है और objective and task method है अपने objectives और टास्क को सामने रखते हुए किया जाता है budget और percentage of sales है यानिके percentage ली जाती है sales के sales होती है marketing mix के अंदर जो 3 प्लेस्मेंट यानिके place और यह इंशोर करता है कि effective और टैमली अवेलबल कर रहे जाए प्रॉडक्ट जो कस्टमर्स के लिए और आप इस्ट्रीम पार्टनर वह होते हैं जो करा material supplier और पार्ट सप्लायर इंफॉमिशन और expertise जो के प्रोवाइड एक्सपर्टीस प्रोवाइडर होते हैं effective manufacturing के लिए प्रॉडक्ट के यानिके manufacturing से पहले कि जो लोग हैं वह आप स्ट्रीम पार्टनर में आ जाते हैं और downstream के अंदर शामिल होती है marketing को distribution चैनल जो के कस्टमर्स की तरफ होते हैं और marketing marketing चैनल जो है बहुत सी फर्म जो पार्टनर करते हैं दूसरे के साथ प्रोमोशन करने के लिए common गोड जो है यहां पर हर अब्थिक्ल मार्केटिंग सिस्टम जो होता है चैनल लीडर्शिप इसके अंदर होलसेलर है रिटेलर है प्रोडूसर है जो क्या करते हैं यूदिवाइट होल के तौर पर एक मिल के काम ये लोग कर रहे होते हैं टर्म के अंदर उसको डॉप किया डिफरेंट बिजनसेस या और फंक्शन ने सस्टेनेबल मार्केटिंग जो है वो एक्जाम्पल उनी फंक्शन की और कुछ क्रिटिसिजम किये गए हैं मार्केटिंग एक्टिविटी के उपर और यह तीन पॉइंट के जो हो आ जाते हैं इस सब्सक्राइब करने जाते हैं कंजूमेरिजम जो यह वह और गवर्मेंट एजनसी की ताके प्रोटेक्ट किया जाए और इंप्रूफ किया जाए जो लिविंग एंवाइर्मेंट है लोगों का उसको पॉलूशन प्रिंशन के अंदर गतरे हो जो ना से फिए के किलिन अप कि ऐらい जो भी वेस्ट है बलकि अलिविनेेट भी कर दिया जाए और मिनिमासि कि आ जाए वेस्ट को इससे पहले कि और और स्थीमाइशन कर न करिढ़न पॉलूशन जो कि एज那 डिग करने के लिये है उटे डिजिटल मार्केटिणंग आज ह few एक मार्केटिंग की फीरल फोट के का लगुट कर या इंटरनेट की तेघा जाता है उट डिफरेंट जो है वह डिजिटल मीडिया का उस ंटाम गली के जैसे के इंटरनेट वगरे को यूज कते हुए ही किया जाएगा उन्ट इसके फाइदे क्या है कि कंवेशनल मार्केटिंग इसके मुकाबले में बहुत जाद महेंगे जैसे कि टीवी बिलबॉड वगरे बहुत महेंगे होते हैं और इसके लिमिटेट रीच भी होती है लोकल एफेक्ट आपको नहीं पता चल पाते हैं आपके आपको पास डेटा मोजूद नहीं होता जिस ताहरा से आनलिटिक्स आता है आप कर सकते हैं डिजिटल मार्केटिंग में तो उसमें बहुत मुश्किल होता है और इसकी अगर हम हिस्ट्री देखते हैं तो हम क्या सकते हैं क most of a digital marketing का पहली बार युश्कियागल में और पहला सइच गेंजन वरיתי की नाम से लाउंज केया और लोँस किया है औहले की फारन किया इंटरनेट के फर न Ao में और याहू को और जो पहली e-commerce transaction हुई नेट मार्क के उपर 1994 के अंदर हुई वो और जो टूल टेक्निक है डिजिटल मार्केटिंग की वह भी जारी बाद यूज की जाते हैं डिफरेंट टूल यूज के वीडियो के उपर बेस करती है उनकी प्रोफाइल पर शोशल मीडिया चाहता है चाहिए उनकेppenी चुक्त वेयाद है है content is a king और यह बात बिल्कुल सही भी साबित हुई है क्योंकि content जितना बहतर होता है इतना ही ज्यादा लोग इंगेश्मेंट होती है content बनाया जाता है images phrases blogs और videos बनाके promote किया जाता है product या service को search marketing होती है जानके search engine बगरा के जरीए की जाती है उसमें index किया जाता है website को rank किया जाता है so refine किया जाता है tuning की जाती है website की on page और off page practices के जरीए और search engine optimization होती है जो के बहुत बढ़ी field है पेपर क्लिक advertising होती है जहां पर ads चलाए जाते हैं search page के अपा जब कोई keyword को enter करता है user उसके पास उसी से relevant ads चल रहे होते हैं और यह ऐसे डोते हैं क्योंकि पेपर क्लिक होते हैं जब उनका कोई क्लिक करेगा तो पे किया जाएगा दरवाइस पे नहीं किया जाता digital product आज के दौर में use की जाती हैं कई सारी digital products हैं जैसे के movies हैं books है songs और डिजिटल सर्विसेज वगरा भी है और यह ऐसी चीज़े होती है जो के digital भी होती है physical भी होती है जैसे के tickets जो है वह डिजिटल आप देखते हैं सेल हो रहे हैं आज के दोर में लेकिन जो flight है जारी बात है वह फिजिकल कॉमपोनेंट है और डिजिटल प्लेस भी है यह एक virtual environment है इसमें नॉर्मली तोर पर कोई website है या कोई app भी शामिल हो सकती जो क अलाओ करती है individual को कि वह अपना business करें electronic ली तोर पर यानि कि वह एक तर से सेल कर सकते हैं अपनी product को डिजिटल यह है इसका और डिजिटल प्रोमोशन किया जाता है सिंपल बात की जाए तो प्रोमोशन जो internet के उपर किया जाता है उसको हम कहते हैं और consumer के हम बात करें digital world के अ 1 है sorry 2.0 है वो ज्यादा empowered भी हो ज्यादा informative है 1.0 के मकाबले में तो यह थी आज की वीडियो आपको इस बार में कोई question है खास तो पर इसमें कोई mistake दिखाए दिखाए दे जरू highlight कीजिए और इस पूरी सीरिस को देखने के लिए और final term exams के preparation के लिए इस चैनल को subscribe कीजिए बै best of luck for your exams